नमस्कार दर्शकों, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। अगर आप वजन कम करने के साथ साथ पेट की चर्बी भी कम करना चाहते हैं, अधिकतर भारतीय घरों में आप देखते ही होंगे लहसुन खाने में इस्तेमाल होता ही होता है। वह स्वाद को तो बढ़ाता ही है, साथ में आपके शरीर की कई विषैले पदार्थों को भी शरीर से बाहर निकालता है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं आपको अपने वज़न कम करने के लिए एक रामबाण उपाय जो घर की सामग्री से ही आप वज़न कम कर सकते हैं। बिना एक्सरसाइज किए, बिना डाइटिंग किए आप इस रेमेडी को रोज़ अपनाएं। आपके घर में लहसुन तो होगा ही होगा, सब्जियों में खाते हैं आप, तो आप सुबह सुबह रोज़ लहसुन खाना शुरू कर दें। वो किस तरीके से खाना है वह हम बताते हैं। Belly Fat को कम करना चाहते हैं तो अपनी डाइट में रोज़ाना लहसुन ज़रूर शामिल कर लें। लहसुन में भरपूर मात्रा में विटामिन बी सिक्स और सी के अलावा फाइबर, मैग्नीज और कैल्शियम भी बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है, जो सभी वजन को कंट्रोल करने में बहुत ही मदद करते हैं। आइए आपको बताते हैं रोज़ाना लहसुन खाकर किस तरीके से आप अपने वज़न को कम कर सकते हैं और वो भी तेज़ी से। आपको सुबह सुबह खाली पेट कच्चे लहसुन की कलियों को पानी के साथ खाना है। जी हाँ दोस्तों, अगर कच्चा कल, कली का लहसुन नहीं खा पाएँ तो आप एक काम कर सकते हैं, आप लहसुन की पाँच से छः कलियाँ ले लें। आप उसे मिक्सर ग्राइंडर में पानी के साथ थोड़ा सा पीस लें, उसमें काला नमक मिलाएं और उसे आधा गिलास पानी में मिला करके, थोड़ा काला नमक मिला करके पी लें। आपको स्वाद में भी अच्छा लगेगा और काला नमक जो होता है वो आपके पेट की सफाई भी अच्छी तरह कर देगा। तो अगर आप ऐसा लेना चाहें तो ऐसा ले लें, खाली पेट ही इस रेमेडी को अपनाना है। अगर आप नहीं ले पा रहे हैं खाली पेट, आप उसे कच्चा नहीं अंदर जा पा रहा है, आपको सूट नहीं कर रहा है, तो आप एक काम कर सकते हैं, आपको उसे थोड़ा-थोड़ा रोस्ट कर लेना है। आप उसे तवे पर रखें और या फिर आप चूल्हे पर या आग जला करके लहसुन की पूरी ऐसी जो गट्टी होती है उसे भी आप आग में थोड़ी देर के लिए रख देंगे तो वो अंदर से अच्छी तरह पक जाएगी। पकने के बाद आप उसको चबा चबा कर खा लें। देखिए इस तरीके से आप उसे सेक लें। सेकने के बाद उसे कच्चा ही, मतलब अंदर थोड़ा कच्चापन रहेगा उसके, लेकिन खाने में तीखा बिल्कुल नहीं लगेगा।
बस उसे आपको चबा चबा करके खाली पेट खाना है। आप इसे सेक करके एक्स्ट्रा स्टोर करके भी रख सकते हैं, किसी डिब्बे में एक साथ सेक करके रख लें। बस छिलका मत उतारिएगा, नहीं तो छिलका उतारने से ख़राब हो जाता है। आप खाएं तो छिलका उतारें तुरंत ही और फिर खा लें। और आप गुनगुना पानी पीते रहें, थोड़ी थोड़ी देर में गुनगुना पानी पीना है। यदि आपको तेज़ी से वज़न कम करना है तो आप रात के समय भी यही उपाय करें। सोने से पहले आपको छः से सात कलियाँ ले लेनी है और उसे चबा चबा कर खा लेना है, गर्म पानी पी लेना है, उसके बाद आप सो जाइए। इसके अलावा आप लहसुन की ड्रिंक भी बनाकर पी सकते हैं। लहसुन को दो तीन कलियां आप पानी में पीस लें, अच्छी तरह बारीक पीस लें, छान लें और उसमें एक नींबू निचोड़ लें और थोड़ा सा काला नमक। गुनगुने पानी के साथ रात को सुबह उठते से भी आपको लेना है, दोनों टाइम लेना है। ड्रिंक के तौर पर सेवन करेंगे तो बहुत ही जल्दी आपका तेज़ी से वज़न कम होने लगेगा। एक्सपर्ट्स के मुताबिक भी नींबू का रस और लहसुन का एक साथ सेवन करने से वज़न दुगनी तेज़ी से कम होने लगता है। तो आप इस उपाय को ज़रूर आजमाइए और रिज़ल्ट आने के बाद भी आप हमारे चैनल पर आकर कमेंट करके बताइएगा कि आपको इसका एक्सपीरियंस कैसा लगा। मुझे यकीन है आपका वज़न बहुत तेज़ी से कम होने लगेगा। आपको एक्सरसाइज करने की भी ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ी देर आप पैदल चल लिया कीजिए जितना आपसे बन पाए। अगर आप सक्षम नहीं हैं तो आप अपने घर में रूटीन के हिसाब से काम कर रहे होंगे, आप वही रहिए, लेकिन आप अपने घर की दिनचर्या में इस लहसुन का सेवन करना शुरू कर दीजिए। आपका वज़न बिना किसी एक्सरसाइज के, डाइटिंग के भी बहुत तेज़ी से कम होने लगेगा। दोस्तों, और भी उपाय जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़िएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाइए ताकि उन्हें भी इस उपाय की जानकारी प्राप्त हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता दी।